नमस्कार दोस्तों, नक्षत्र Jyotish में आपका स्वागत है। आज हम इस छोटे से वीडियो के माध्यम से आपको ये समझाने का प्रयास करेंगे कि आपकी कुंडली में आपके धन भाव के देवता अर्थात आपकी सेकंड हाउस में जो राशि लिखी होगी उस राशि के आधार पे आपके जो धन भाव के देवता हैं वो जिस हाउस में जाके बैठेंगे उस हाउस के माध्यम से आपको धन प्राप्त हो सकता है। जैसे आपकी कुंडली में सेकंड हाउस में मान लीजिए तीन नंबर लिखा हुआ है तो आपके जो धन भाव के देवता हो गए वो हो गए बुध देवता। तीन नंबर मिथुन राशि का है, मिथुन राशि के जो देवता हैं वो बुध हैं। अब इस कुंडली में बुध देवता जिस भी हाउस में बैठेंगे, ये बारह हाउसों में से जिस हाउस में वो जाके बैठेंगे उस हाउस के कार्यों से आपको धन प्राप्त हो सकता है। धनेश आपकी कुंडली में जिस हाउस में बैठते हैं, मान लीजिए धनेश आपके कुंडली में फर्स्ट हाउस में बैठते हैं, तो फर्स्ट हाउस का तात्पर्य ये होता है कि ये व्यक्ति अपने धन को स्वयं अर्जित करेगा। अगर वो सेकंड हाउस में बैठ जाते हैं जब धन का भाव होता है तो अर्थात ये व्यक्ति का धन, इस व्यक्ति को धन जो है वो प्रॉपर्टी के माध्यम से मिल सकता है, परिवार के माध्यम से मिल सकता है, सोने चांदी के व्यापार के माध्यम से मिल सकता है। अगर वो आपके इस थर्ड हाउस में बैठ गए तो थर्ड हाउस का तात्पर्य ये होता है कम्युनिकेशन के माध्यम से मिल सकता है, सिबलिंग के माध्यम से मिल सकता है, जो छोटे भाई बहन होते हैं, छोटी मोटी यात्राओं से उसको धन की प्राप्ति हो सकती है। अगर वो फोर्थ हाउस में बैठ गए तो फोर्थ हाउस होता है आपकी होम इन्वायरमेंट का होता है, मतलब अगर आपको फोर्थ हाउस में बैठे हुए हैं तो इसका अर्थ ये है कि आप अपने घर के अंदर अपना ऑफिस बना लें और अपने ऑफिस से घर से ही अपने काम को ऑपरेट करें तो आपको जल्दी धन लाभ हो जाएगा। या तो फिर आप जो है प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करें तब उससे आपको धन लाभ हो जाएगा। अगर वो फिफ्थ हाउस में बैठ गए तो फिफ्थ हाउस होता है आपका एंटरटेनमेंट का, स्पोर्ट्स का, किड्स का। तो फिफ्थ हाउस का तात्पर्य यह है कि अगर आप ऐसा कोई प्रोफेशन करते हैं, मतलब व्यापार करते हैं या कुछ भी ऐसा कार्य करते हैं जिसमें जो बच्चों से जुड़ा हो, जो एंटरटेनमेंट से जुड़ा हो, जो स्पोर्ट्स से जुड़ा हो, या तो आप अच्छे, या तो आप कंसल्टिंग करना शुरू कर दें। फिफ्थ हाउस कंसल्टिंग का भी होता है तो वहाँ से भी आपको धन प्राप्त हो सकता है। मान लीजिए छठे हाउस में बैठे हुए हैं तो छठा हाउस है आपका, छठे हाउस होता है आपका प्रोफेशन का, आपके जॉब का, आपकी सर्विसेज का। छठे हाउस के व्यक्ति से, छठे हाउस के व्यक्ति जो होते हैं वो सर्विस प्रोवाइड करते हैं। यदि छठे हाउस में बुध देवता आपके बैठे हुए हैं, बुध देवता मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे ले रहा हूँ, ये कोई भी ग्रह हो सकते हैं, ये मंगल भी हो सकते हैं, ये शुक्र भी हो सकते हैं, ये चंद्रमा भी हो सकते हैं, ये सूर्य भी हो सकते हैं, कोई भी ग्रह हो सकता है। लेकिन एज एग्जाम्पल आपको समझाने के लिए मैं ये बता रहा हूँ कि जो सेकंड हाउस लॉर्ड जो होता है वो आपका धनेश होता है और वो जिस हाउस में जाके बैठता है उस हाउस के माध्यम से आपको धन मिलता है। इसलिए हमने यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे सेकंड हाउस में तीन नंबर राशि लिखी है और उसको बुध, उसके जो लॉर्ड है वो है बुध देवता। अब बुध देवता अगर छठे में है तो ये व्यक्ति अच्छा लॉयर बन सकता है, अच्छा डॉक्टर बन सकता है, अच्छा सर जॉब में इसको तरक्की मिल सकती है। अगर यही बुध देवता आपके सेवेंथ हाउस में बैठे हुए हैं तो सेवेंथ हाउस होता है आपका डेली इंटरेक्शन का, अर्थात ये व्यक्ति व्यापार से धन कमा सकता है। बुध खुद में व्यापार के कारक हैं, तो ये मतलब व्यापार से धन कमा सकता है। ये कुछ ऐसा कार्य कर, ये अपनी वाइफ के साथ पार्टनरशिप कर सकता है, ये पार्टनरशिप से धन बना सकता है। अगर ये बुध देवता एट्थ हाउस में बैठ गए तो एट्थ हाउस का तात्पर्य यह है कि ये व्यक्ति रिसर्च से धन कमा सकता है, अध्यात्म से, मतलब Astrology, इस तरह के जो गोपनीय शास्त्र हैं जिसमें रिसर्च होती है, जो डीप रूटेड चीजें हैं, उनसे धन कमा सकता है। अगर ये बुध देवता आपके नाइन्थ हाउस में नाइन्थ हाउस में बैठते हैं तो नाइन्थ हाउस में बैठने का तात्पर्य ये, धनेश आपका भाग्येश में बैठ गया कि भाग्य में। अब धनेश आपका भाग्य में बैठ गया तो इसको, इसके भाग्य से बहुत धन प्राप्त होगा। ये नाइन्थ हाउस से जुड़े हुए कार्य कर सकता है, ये अपने पिता के व्यापार को मतलब आगे बढ़ा सकता है। नाइन्थ हाउस पिता का होता है, ये पिता के साथ मिलकर कार्य कर सकता है, इसको वहां बहुत अच्छा धन प्राप्त हो जाएगा। अगर ये बुध देवता के टेंथ हाउस में होगा, टेंथ हाउस में बुध देवता का आने का मतलब है कि ये धनेश आपके दसम भाव प्रोफेशन में आके बैठ गए, प्रोफेशन में आ गए। अब ये केंद्र हाउस में आ गए। केंद्र हाउस में बैठने का कारण तात्पर्य ये है कि ये दस हाउस, टेंथ हाउस से जुड़ी हुई चीजों से अच्छे से धन कमा सकता है। अगर ये बुध देवता आपके इलेवेंथ हाउस में हो बैठ गए तो इलेवेंथ हाउस होता है हमारे सोशल सर्कल का, हमारे दोस्तों का, किटी पार्टी, ये सब चीजें जितने भी सोशल चीजें होती हैं वो सब इलेवेंथ हाउस में आते हैं। और इलेवेंथ हाउस होता है आपके डिजायर फुलफिलमेंट का। तो ग्यारहवें हाउस में अगर बुध ग्यारहवें हाउस में अगर बुध देवता आके बैठते हैं तो इस व्यक्ति को अपनी इच्छा पूर्ति के लिए पर्याप्त धन प्राप्त हो जाएगा। अगर बुध देवता बारहवें हाउस में आके बैठ गए तो बारहवां हाउस होता है लॉस का, सेपरेशन का, हॉस्पिटल का, मेडिटेशन का, इन्वेस्टमेंट का। अगर ये व्यक्ति, ये बुध देवता बारहवें हाउस में बैठे हों तो ये व्यक्ति धन को फॉरेन से कमा सकता है, इन्वेस्टमेंट से कमा सकता है, या ये व्यक्ति मेडिटेशन करे या कुछ ऐसा करे जो ट्वेल्थ हाउस से जुड़ा हुआ, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकता है, उससे धन कमा सकता है। तो आज हमने इस छोटे से वीडियो के माध्यम से जानने का प्रयास करा कि आपके जो सेकंड हाउस लॉर्ड अर्थात जो आपके धनेश हैं वो आपकी कुंडली में जिस भाव में जाके बैठते हैं, सेकंड हाउस लॉर्ड में कोई भी राशि हो सकती है, हर राशि के लॉर्ड उसके सामने देखिए मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं कि जो राशि है उस राशि के लॉर्ड यहाँ पे देखिए ये लिखे हुए हैं, ये सब लिखे हुए हैं, तो उस राशि के लॉर्ड इसमें लिखे हुए हैं। तो आपके सेकंड हाउस में जो राशि लिखी हो आप उसको देखिए, और इसमें जो एक से बारह तक का बारह राशियां लिखी हैं उनके लॉर्ड लिखे हुए हैं, और उस अपने उस राशि लॉर्ड को देखिए कि वो आपकी कुंडली में किस भाव में जाके बैठा है, उस भाव से ही आपको धन प्राप्त होगा। ये आपकी कुंडली का अर्थ है। आज का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मेरा नाम अजय त्रिपाठी है। आपका दिन शुभ हो।